हेलो फ्रेंड सेगा फिर साहब सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है तो आज के सेटों हम चर्चा करेंगे पीजी में कब से एड्मिशन लिया जा सकता है और कितने सीटों पर होगा और यहाँ पर और वी चर्चा करेंगे हम कौन-कौन से कॉलेजिस में एड्मिशन होगा कौन से जीले में तो देखी यहाँ पर नोटिस आये हुआ है विशुद्याले के पीजी विभागों में 125 सीटों पर नामंकन की तैयारी शुरू और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ 21 पीजी विभाग सही 4 जीले के 8 कॉलेजों में होगा नामंकन अगले सब्ता से नामंकन के लिए ओनलेन आवेदन लेने की शुरू हो सकती है परकरिया तो यहाँ पर टोटल 21 पोस्ट ग्रेजों डिपार्टमेंट से जिसमें 4 डिस्टिक में 8 कॉलेजिस में आपका नामंकन लेना होगा या तो आप उनिवर्स्टी में ले सकते हो या तो आप अपने कॉलेजिस के जुनियर आपका पढ़ रहा होगा वहाँ पर ले सकते हैं उसके बाद है अगले सब्ता से और नेक्स्ट विक से आपको ऑनलाइन एपलाई होना चालू हो जाएगा और मैं आपको बता दो किस तरह से आपने करना है अगर आपने ग्रेजिशन कंप्लीट कर लिए और ग्रेजिशन में पास हो चुके हैं तो आप निश्चीत रूप से यहाँ पर आविदन कर सकते हैं 21 विश्यों में करीब 125 सीटों पर नामांकल लिया जाएगा इस साल ओनर्स में सभी विश्यों के करीब 65,000 चात्र सफल हुए हैं ओनर्स विश्यों में पीजी के लिए नियूनतम 45 प्रतीश्यत अंग चाहिए ओनर्स में 45 परसेंट चाहिए और उसके बाद सबसीडरी विश उसके बाद लिखा है एलाइड विशे से पीजी में नामांकन मानक के अनुसान निधारित विशे में ही होगा 21 पीजी विभाग सही दरवंगा के चार्ट समस्तीपूर के दो मदुबनी के बेगुसराय के एके कॉलेज में पीजी कोर्स में नामांकन होगा इन कॉलेजों मे CM कॉलेज, CM साइन्स कॉलेज, MRM कॉलेज, LMSM कॉलेज, समस्तीपूर कॉलेज, RB कॉलेज, दाल सिंग सराय, RK कॉलेज, वजीडी कॉलेज शामिल है बताये जाता है कि नामांकन को लेकर चार दिनों के भीतर नामांकन पर ये वेक्षन समीती एवं नामांकन समीती की बैठक होने वाली है पूर्व के नामंकर पर ये वेक्षन समीती के दो सदस्य डॉक्टर अर्वीन रंजन सिंग डॉक्टर केके साहू के सेवा निम विर्ती एक सदस्य डॉक्टर रतन कुमार चौदरी की मृत्यू तथा MRM कॉलेजो के प्रधानाचारी डॉक्टर अर्वीन कुमार जहा के जीला मुख्याले से स्थानंतरित हो जाने के कारण समीती पून गठन किया तो फ्रेंट्स यही सब इसमें लिखाव हो उसके बाद मैं आपको नेक्स नोटिस दिखा जेता हूं जिसमें एंटरेंस एक्जाम की चरचा की गई है तो यह देख सकते हैं इसमें यहां पर एंटरेंस के बारे में दिया गया इन्फूर्मेशन बिना परवेश परिशा की पीजी में लिया जाएगा छात्रो का नामगकन तो आप सभी के लिए यहां पे खुशकबरी बिना एंटरेंस एक्जाम के ही एड्म होगा मेधा सुची इसको मेरिड लिष्ट बोलते हैं उपलब सीटों पर उच्छ तम अंक वाले चात्रों का होगा एड्मिशन नामंकन पर ये विक्षन समीथी की बैठक में लिया गया निर्ण है आज होगी नामंकन समीथी की बैठक ओनर्स विशे में पीजी के लिए नियूंतर्म प्यतालिश प्रतिश्यत 45 परसंट होना निवार रहे पहली बता दिया गया था उसके बाद यहां पर इगनू के लिए बोला जा रहा है इगनू में दस फरवरी तक ओनलान नामंकन करा सकेंगे चात्र तो यही सबता शुरू होगी नामंकन के लिए ओनलान आवजन की परकरिया यही सब है फ्रेंट्स तो आपको चिंता करने वाली कोई भी बात नहीं आप अपना परसेंटेज देख लिजिए अगर आपको 45 परसेंट है तो आप निश्ची तरूप से अगले हफते से आवजन कर सकते ह मैं आपको वीडियो में बता दूँआ किस तरह से करना है तो वीडियो में बने रहे चैनल से जुड़े रहे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए मिलते अगली वीडियो में थैंक्स और वाचिंग दिस वीडियो